हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ असलाम अलेकम तिंग टैंग में आपको खुशाम देद कहते हुए बात करने जा रहे हैं अब मौझूदा सियासी सूरत रहाल की कि अब ये उन्ट किस रुख बैठेगा, किस करवट बैठेगा, वजिराला पंजाब, शहबाज शरीफ, हुदैबिया के इस से तो किसी हरत तक निकले उन पे इल्जाम लगाने वाल एक चीनी कमपनी को ब्लैकलिस करके उस पर जुर्माना आयद कर दिया गया, फिर आपने देखा कि साबक वजिराजम ने उन्हें वजारत रुजमा के लिए 2018 में मुस्लिम लीग नून की जानब से नामज़त भी कर दिया, लेकिन एक गर्दब एपी सी वो बुला रहे हैं, शेबाज शरीफ और राना सनौला के इस्तिफ़े के लिए, अवामी तहरी की ये एपी सी कारगर साबित हो सकेगी, इस सवाल का जवाब दुनिया नियूस के ट्विटर आइडी, दुनिया नियूस के ट्विटर पेच पर आप दीजिया, यह याबाईट कंपनी हैं, जिसके इश्तिरहात आज सरकारी खरच पे पूरी अख़वारात में वहाँ पे दे दिये गए हैं, एक तो उन्होंने वैसे माफी मांगी है, चीनी रियासत से, उसमें कोई हवाला खादमे आला, जुनाब खादमे आला का नहीं है, लेकर इन्होंने उस कंपनी को जिसके हवाले से था कि पैसे यहां से गए, उन्होंने करके वो कर दिया, दूसरी छोटी सी एक बात है, सरकार के पैसे, पबले के पैसे लग रहे हैं, सरकार के वो लिखने वाले वहां पे हैं, कामस काम अपना वो अंग्रेजी में अपने इश्तिहार देना है तो अंग्रेजी इमला तो दुरुस्त करते हैं, उस इश्तिहार में हैं, वो जैसे क्रिकेट टीम वाले नहीं कहते थे, फरस्ट अफॉल थैंक्स बी टू अल्ला, अच्छा यहां भी इनोंने का, फरस्ट अफॉल थैंक्स बी टू आल्माइटी, ऐसे किया, आल्माइटी का जो A है वो छोटा है, अगर वो अल्माइट खादे मुसें रिज्मी को इस चीज़ का पता चल दिया कि वो है, तो एक और तुमके पास आजकर पढ़े लिखे अडवाईजर नहीं है, आयासाब दर गुज़र कर लीजिए, उर्दू में भी छप है, उर्दू में पर लीजि जी यहाँ, इसमें कोई शक्त नहीं है, कहा एक है, इसमें हर चीज़ का वक्त होता है, एक वक्त था जब मॉडल टाउन केस के बारे में लोहा जो है गर्म था और उस पे चोट लगाई जा सकती थी, यह माशाला जो अलमा शेख अल इसलाम साहब हैं, इन्हों पता नहीं करक इन्हों ने वो मौका, वो जो गरम मौका था, वो हट गया है, अब जो नून लीक के करीब हैं, और जिनकी धड़कने, नून लीक के साथ दिल की धड़कने वो चलती है, अब वो भी के खुशी उनके चेरों पे आ गई है, कि संबल गये हैं, हुदैबिया भी फैसला हो गया ये भी फैसला हो गया, अगला वजिर आजम भी नॉमिनेट हो गया, ये भी हो गया, तो अब जो एपी सी आप बुला रहे हैं, अलामा साथ, पीपल्स पार्टी ने उसमें शामल नहीं होना किसी तहरीक में, जब आसिफ अली जर्दारी साथ यहां पे आई भी थे, मिलहाज भी हम यहां जिकर कर चुके हैं, कि बड़े-बड़े मसाइल पे, माल रोड पे, एक लाहर मॉल पे, एक बड़ा ढंग का जलूस अभी तक नहीं निकल सका, जो अलामा खादम ब्रिजवी साब ने यहां से किया, उन्होंने महां वो फैजबाद किया, ऐसे यहां नहीं हुआ तो मेरा ख्याल है, यहां पे एपी सी का जो मौका है, मौडल टाउन का, वो जो है, कदर ताखीर का, ताखीर इन्होंने दिखा दी है, और एक और चीज़, चौदा लोग मारे गए थे, तो हमने तो बड़े-बड़े हजम किये हुए चीज़ें, तो यह चौदा जो है, यह क्या केज़ दायर किया है, जी, वो पनामावला कहते थे, इसी तरह और बात चीज़ों के बारे मैं उनका रिकार्ड देखे हैं, तो उनके असेस्मेट अच्छी नहीं होती, और हीजान बहुत है, उनकी तब्याद में आपने देखा, जब वो बात करते हैं, तो पूरे को प पादशा का जिसके बारे में शाह हुसाइन ने कहा था, यह जो लाओर का शायर है, के अंदर आलूदा, बाहर पाकीजा ते तू शेख कहा हमें, राइश्क दा, सुई दा, नका, तागा हमें ता जामें, एक रिलेजियर्स कालर जो होता है, उसको अपने आपको सबसे एहम क हम खुद को डिसिप्लिन करना होता है, वो खुद को कोई रायत नहीं देता है, दूसरों को देता है, रुपया भी चाहिए, शौरत भी चाहिए, उक्तदार भी चाहिए, और मबालगा इतना करते हैं, पहले ही जलसे में उनका रेलवे स्टेशन तक हाजरी है, मोची दर्व अभी प्रमॉइंट, जो कसूरवार है उसको सजा मिले, ये कहना मेरे ख्याल में बनासिव नहीं है, मैं तो कोई हमदर्दी नहीं रखते हैं नूलीक सहिए, ये कहना कि हकुमत खत्म हो जाए, शबाज शरीफ कातला है, नवाज शरीफ कातला है, साध रभी कातला है, उनको सजा मिले, सई जूरी हो, सई जज हो, फारिंग तो उपर से भी हुई है, मैंने उसकी जो तहकीक की है, कुसूरवार हकूमत है, बादियों नजर में इंतहाई बड़ा जुर्म उनने किया है, लेकिन तफ्तीश का मतालबा करें, हकूमत अटाने का मतालबा करने का क्या मत तफ्तीश का मतालब करें, हकूमत उसके नतीजे में जाती है तो, ठीक है, कुसूरवार हकूमत है, लेकिन मामला अदालत में भी है, ताहरुल कादरी ये कहते हैं, कि फेर ट्रायल नहीं हो सकता जब तक ये लोग मौजूद है अपने उधों पर, इसलिए वो इस्तिफा मां सकते हैं, या उनके ए-पी-सी जो है, वो भी शायद हो जाए, लेकिन अपने मकसद में कामयाबी के इमकानात इसलिए कम हैं, कि अपोजिशन पार्टीज ने पिछले दिनों सपोर्टों ने कर दिया, और गालबन वर्बल सपोर्ट वो उनको दे देंगे, लेकिन अगल प्रॉमिनन्ट लीडर अमर्ज करे, या अगर इमरान खान भी कोशिश करे, तो उसको सपोर्ट मिल जाएगी, लेकिन अल्टिमेटली वो ये नहीं चाहेंगे कि इमरान खान ही, इमरान खानों बाकी सब जो है, वो बौने हो जाएं, इसी तरहां जो ताहरल कादरी को तो इतना उपर जाने नहीं देंगे, कि बाकी बौने लगें, लहाज़ा ताहरल कादरी के कामियाबी के फौरी तोर पे इमकानात कम, अच्छा तो एक बहुत सक्त विक्रा मैं कहना है, चरता हो वो उसूली बात है, सारी दुनिया मुझसे नाराज हो जब मैं कहूंगा, जो कभी बरकत नहीं हासल हो जगती, मैं पूरे बरकत, मैंने सारी जिन्दगी इस चीज़ों को समझने में सर्फ किया, ये इसने जो कहा, रसूल लगे मेरे पाद तश्रीव लाए और टिकट का कहा, तो ये किस मूँ से अपना इस काम का लीडर बनने चाहता है, तीनों की राया जिट किलिंग होई और वो दुनिया से चले गए, और इस मुकदमे में जिस संजीदगी का मुझारा डॉक्टर तारुल कादरी साब को करना चाहिए था, उन्होंने नहीं किया, फिर सारी तहरी तहरी बनाई जस्टिस बाकर नजवी साब के कमिशन रिपोर्ट पे, और ये कमिशन है, जिसका खुद डॉक्टर तारुल कादरी साब और उनकी पार्टी ने उस पे अदमे इतमाद जाहर किया था, उस पे बाइकार्ट किया था, और अब जब रिपोर्ट आ गई, तेके मेरा ख्याल था, वो सब कुछ निसार कर रहे थे उस रिपोर्ट पे, कि वहां स एक तहरीक लाउंच करेंगे, मेरा ख्याल उन्हें मयूसी हुई, और जजज साब ने भी सारे मामलाथ सामने रखके, सारी तफसिलाथ सामने रखके, उन्होंने का जी, इससे आप अपना मतलब निकाल लें, उन्होंने भी कोई फवाज बात नी की और खास दोर पे, शहबा मादर्ज करवाया था, वो द्रुस का भी हरुन साब ने, कि जी, नमाज श्रीब साब भी जुम्मदार हैं, प्रवेज रशीद साब भी, खाजा असर्थ साब भी, ये वो दियातों के अंदर ऐसे होता है, कि जी, जब मुखालफ पार्टी को बंसाना हूं, तो इस तरह की अ करें, बी और सी कैटेगरी के लोग वहाँ पर आएंगे, और वो जिस मकसद के लिए कर रहे हैं, शायद वो मकसद जो है, उनका पूरा ना हुसाँ. तो जिससे सल्मान गनी साब ने बात किया, या साब आप फिर ये कहेंगे, कि सानहाय मौरल टाउन, मतलब मौरल टाउन के जो मतासरीन थे, उनके नाम पर सियासत की गई? वर्दा और रजाई डाल दी है, ये इनकी नुमाया काम्याबियों में शामल होता है. इतना बड़ा केस, लहोर के दिल में, मौरल टाउन अपने पडोस में, महले में, खादमे आला फरमाते हैं, मुझे तो पता ही नहीं था, मैंने तो सुबह वो टीवी देखा, और वो था इजलास होते रहे, हमारे रिपोर्टर्स जो हैं, वो उसकी गवाई देते हैं, इजलास होते रहे, चीफ सेकरेटरी थे, राना सनावला थे, तौकीर शाह थे, और वो कमिशनल लाहर ने कहा कि जी, वहाँ से वो एंपोर्जिम्ट है, ये सब तो फैक्स है, ये मौदूदा केस का फैसला आया था, उस वक्त उठाया जाता, तब जो है, कभी पता चलता था, कि वो ये नहीं पता चलता था, कि यहां लहोर में तश्रीफ फरमा हैं, शेक अलिसलाम, कभी वो आ रहे थे, या कभी जा रहे थे, तो उनकी कैनिड़ा इदर उदर करने से, ऐसे तो पिर का और तरह का है, वो लोग समझते हैं, कि वो नून लीक के खलाब तहरीख चला रहे हैं, वो किसे कहानियां गगड़ते हैं, बद्गुमानियों का मौसम है, कि वो जैसे जलूस के बारे में कहा दिया था, तो वो उसको तो फाउच कि माइज आसला है, उसने असला दिया, उसन इसकी माफी मांगे, इसकी क्लारिटी हो और इसकी माफी मांगे, और उसके नतीजे में उसकी प्लिटिकल इंपलिकेशन भी हो रही है, यह थोड़ी सी भी सूजबूँज होती अगर, यानि राना से आला लाणा, मैं पूरे वसूख से कहता हूँ, राना से लाणा बेहाना जो दिये जो चलाएज़ एक तो बहुत पुराना है और दूसरा तो वो तो चीफ मिनिस्टर के कहने पे दिये मैं सो पीसात रहन है साथ चाहिए कि तरसीदो कर देए उनके कहने पे दिये और वो ना समझी है ना प्रेशर तो पंजाब हकूमत पे रहेगा क्योंके सेलवी साहब का हाईली टार्गेटेड है और वो गौर्मेंट की ओवर्ट्रो की बात नहीं कर रहे है बन्याई तोर पे वो रेजिगनेशन की बात कर रहे है फोकस कर रहे है अच्छा जहां तक ताहर अलकादरी का इशू है देखे उनका केस जेन्वन है 14 लोग जहां भाग हुए है और ये जेन्वन केस है और हकूमत पंजाब की नालाइकी है कि यहां इनसाफ नहीं दिया लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उस केस में जो पॉलिटिकल डिविडेंट्स वो आसल करना चाहते है पॉलिटिकल डिविडेंट्स हासल करना सियसी मुनाफ़ा हासल करना जो है वो मुश्किल है केस जन्वन है उसी केस को अगर लीगल फ्रेमवर्क में परसू करें तो मेरा ख्याल ये है कि उनका कामयाबी हो सकती जो डाक्षप ने बात किये मैंने तो पहले भी यही बात किया कि वो इसमें इनसाफ में संजीद्गी जाहिर करते अब भी जो कुछ किया जा रहा है ये देखें वो आये किस मौके पे जब एक सुर्तियाल बनी वी थी और उनके होले से ये बात आम रहा है कि वो इस सवाले से तो संजीदा नहीं है लेकिन एक नई सुर्तियाल किये देखें ये फ़ान उन्हें आता है ये मैं समझता हूँ कि डाक्टर तारुल कादरी साहब एफजाज कर सकते हैं हरुन साहब ने का है कि वो जिस तरह कामरे होते हैं कि महाल तो वो बना देते हैं लेकि उनकी सियासी वामी बज़ीराई दो नहीं है अब इस सारे मामले को भी स्यास्त के लिए इस्वाल करना चाहते है मेरे खिल अब निया साल जब चड़़ेगा न तो सियासी जमादों की तर्जियात ओर होई यह गुजारे यह है कि तारीख इन्सानी में सबसे अलमनाक कतल किसी उम्मत के अंदर हुसाइन इबन अली का है रज़ियल्लाव तालू और आज तक लोग उस पे रोते हैं आज तक उसका मातन किया जाता है और दिल जान से किया जाता है को दिखावे के लिए ने क्या उसके न खिल्म ना उन से जादा मौतरम ना वैसा कोई खांदान एक बड़ी यह एहम बात है कि स्यासत की अपनी हरकियात है अब बास ही ले गया ना पर इक्तदार अंबियों से बनु आश्म को तो नहीं मिला यहां भी ले गया अच्छा एक चीज़ अगर आप इजार दें आप आप भी नजर आई कि वो बादल आप हमसे लिखवा लिए बादल चट गए नहीं सब असानी बैदा होगे हैं हो दैबिया भी आप ही किसी वी वक्त गरज सकते हैं बरस सकते हैं हम कहते हैं आई भी हैं लेकिन लेकिन अब यह सवाल है इस जिस वारे में बात करें सियासत के क्या आगास पर हर सियसी जमाद के अपनी तरजिहात होंगी बी और सी कैटिगरी की अगर क्या आदत आती है इस एपी सी में तो आपको क्या लगता है तुफान उठने से पहले बैठ जाएगा कौन से बाला यह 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 एपी सी में तो देखिए एक बात है सियासत एक तरफ चलता रहेगा शेख लिए की जो हरकात एक तरफ चौक फिर आब अदालत करें अब यह उन्मर्ण ने भुन नहें बुलता है ना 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 उसकी अब सारी तारीख देखें और पूरी तारीख ज़ें वह जो जाइम कादरी का बला दें वो तो ऐसे कहगा सब कुछ हो गया स सब कुछ हो गया इन्वेस्टिगेशन इन्होंने अपनी मर्जी की करवाई किसी को गिरिफतार नहीं किया किसी को जमानत नहीं करानी पड़ी जो एक बड़े जिन पे इल्जाम ता तौकीर शाह को जनीवा में वहां पे वो कर लिया धंग की तफ्तीश इस केस में नहीं हुई ये एक कवर अप था वाटर गेट से बड़ा कवर अप जो कामयाबी से इन्होंने अब तक वो कर लिया है और वो जो है परता जैसे चाक होना चाहिए जो बाकर नच्वी रिपोर्ट के बाद से कुछ होना चाहिए था पे भी अदालत करेगी कुछ जो होना चाहिए था क्या अब अदालत करेगी कुछ? दिखे पब्लिक प्रेशर का ऐसे माशरों में जहां पर अदारे सही काम ना कर रहे हूं पब्लिक प्रेशर की एक जगा और गुण्जाइश होती है यहां पे तब भी हो सकता था कि पबलिक प्रेशर माउंट किया जाए उसे जेनरेट किया जाए वो जेनरेट करने में ये जो है नाकाम रहे हैं बात बड़ी सीधी सीधी है आज तो पाकिस्तान की अदालतें आजाद हैं और खुद अपोजिशन और डाक साब हर चीज़ जो है वो अदालतों से करवाना चाहते हैं तो अदालतों को कर ले ने दे हैं अदालतों से रिजू करें अदालतों के वाले से संजीद्गी जाहर करें अब तो अदालते इतनी अजाद है कि पाकिस्तान के अलेक्टिड प्राइमिस्टर याद अबीर साथ प्राइमों से उने स्टेप्डों के तरह पड़ा है नगी अपोजीशन ये जनती नहीं है शरीफ खांदान को उन्होंने हदेविया मैनुपलेट कर लिया उन्होंने क्या क्या मैनुपलेट कर लिया चले उसमे रिवियू पेडिशन तो नहीं ने दाफिर कर लिया है और बात ये है कि बाके नच्वी रिपोर्ट भी अदालत ही के कहने पर सामने आई ये मौमला भी अदालत में है देखते जब वापस आएंगे तो मुस्लिम लीग नून की अंदरूनी सियासत की बात करेंगे जहां चौधरी निसार बोले हैं तो जवाबन परवेज रशीद भी सामने आए वेल्कम बैक तो दो शो तिंग टैंक में अब हम मुस्लिम लीग नून के अंदरूनी पॉलिटिक्स पे बात करने जा रहे हैं चौधरी निसार के कल का बयान उस पे हमने बात भी की उनका ये कहना था कि सियासी जमाते ट्वीट्स और टिकर्स के जरीए नहीं चलती क्या पार्टी में धड़े बंदी का खच्छा अभी मौझूद है अपने राय का इज़ार कीजिए आप क्या समझ है क्या देख रहे हैं सल्मान सब आप कहते हैं पार्टी में काम तकसीम हुए होते हैं क्या बयानात भी तकसीम हो गये नहीं आईशा यह जो नई सूर्ट अल बनी है मेरे ख़र यह जो मुख़कलात और मुकदमात के बाद जो चोधरी साब की प्रेस कानफरस है अब उसका बड़ी संजीदगी से नोटस लिया जा रहा है और मैंने इसलिए कल भी हवाला दिया था कि नवाज श्रीफ साब ने बगहर उनका नाम लिये हुए का कि इसका जब मेरी एलिया जो है इस तरह अलालत पर है मुकदमात का हम शिकार हैं तो ऐसी सूर्टहाल में इस तरह के बियानाद दे के ना तो नोट कोई पार्टी के अंदर पर जी रही मिलती है और ना बाहर और चोधरी साब की अगर आप सैसी तारीख देखें चोधरी और उस वक्त भी शहबाज श्रीफ साब ने स्टेंड लिया है और उनने का है कि अगर वजारते दाखला गई तो चौई साब रिजाइन दे दे देंगे मेरा खिल असल इम्तियान जो शुरू है वो अब शहबाज श्रीफ साब का इम्तिया है कि एक तरफ उनके बड़े बाद कई उन्होंने कि पार्टीज के अंदर अब टिकर्स और ट्वीट के साथ ये सारी सुर्टेहाल चलती है ये हफ्तावार प्रेस कांफरंस से नहीं उनके यह भी कहना था कि सियासी कारकूल है ये जब पार्ली बेट बेड़ जाना बहुत बड़ा क्रेट दी सियासी कार प्रवेद रशीद साथ को छोड़ें परवेद रशीद साथ के बारे में अलम अकबाल को पता था कैसा एकादमित पैदा होना है वो कह गए हैं कि खरीदते हैं फक्त उनका जोहर इद्राक शरी के हुक्म गुलामों को कर नहीं सकते जोहर इद्रा देखिए चोधरी साथ ने की दो तीन घलतियां बाद ये किसी के बेटे पर तनकीद नहीं करनी चाहिए और बेटी पर बिलकुल ही नहीं करनी चाहिए और इसी तरह बरे सभीर में लोग सियासेत में आते हैं उनका मौकब गलत है ये सही है मरीम का और जो भी ह लेकिन ये कहन नामनासे है कि जी कांसलर का अलेक्शन भी ने लड़ा कांसलर का अलेक्शन उनके वाले तैक गरामी ने भी नहीं लड़ा तो अब नए जवेदाशवी बन रहे हैं या कि ये गroneदान चाहिए नहीं कॉश्च में बनेंगा और मेरे बहुत मौत वहतरम दोस्त होते हैं और ज्यादा तवादन का मजारा करते हैं तो वह पुलिटिकल पार्टिकल पर्टिकस सरवरा हो सकते थे लेकिन यह बात उन्होंने रिजिस्टिर करा दिया अब क्या दूरूरत है इसकी तक्रार करते नहीं लोग मरें भूकें जाहिल रहें पीने को पानी ना कुछ ना उसको चोधरी निजार के क्या परवाया है और अब रास्ता अलग होने का खत्रा है शहबाद शरीफ कभी उससे अच्छा अब परवेद रिशीद अपने मुल से बोल रहा है परवेद रिशीद की राये है य माशाला परवेद रिशीद इंगा जूरत है के महले के ऐसे चोधरी बीखतलाब कर जाए ठीक है आटी पॉलिसी है लेकिन क्या शवाद शरीफ मना लेंगे चौधरी निसार को समझा लेंगे वो कह रहे है रास्ता लागा अब रास्ता अब रास्ता अब रास्ता अब खरीबन शवाद शरीफ को आप हटा दें तो नंबर टू थे पार्टी मतलब नंबर टू शवाद शरीफ थे नंबर थ्री चौधरी निसार इली खान थे तब सब ठीक था तब कोई ऐसे कोई प्राबलम नहीं था हम तो देखते थे पार्लेमानी पार्टी में बाकी है कोई जब से उन्होंने इनकी एमियत में थोड़ा सा थोड़ी सी कमी की तो एक दम ये असूल पसंदी भी आगी तो है बियानबाजी भी आगी सब कुछ होगे मिया नवाज शरीफ की एक बात तो सही है कि जब वो दुश्वारियों में है अपर दुश्वारियों में पर्वेज रशीद साब की बात कि ये जो हफ़ते में एक प्रेस कांफरंस करके स्यासत नहीं होती है अचा एक और चीज़ है जो आदमी प्रेस कांफरंस करते हैं या उन्हें बहुत शॉक होता है प्रेस कांफरंस का वो अपने गर्स आपने घर पहुते हैं हैं। वाजों करते हैं, करते हैं, ये रसूल सब कॉंटिनेंट का पता ने, मोती लाल नेरू से लेके आज तक है, ये कभी नहीं हुआ, और फिर च्टी नहीं है, ये कभी नहीं हुआ के पराई जगा, पराई पेस्ट्रियां, पराई चाहे, पराई वो जो है, खेलाद अपने, है ज सरकारी वो पंजाब हाउस है, वहाँ पे, वहाँ पे करके वो जो हफतावार प्रेस कांफरेंस होती है, हमारे कई, मैं नाम नहीं लूँगा, एक चकवाल के सियासेदान थे, बहुत मशूर, मरहूम हो गए हैं, उनके बारे में कहा जाता था, कि किसी ने इनका ड्रॉइंग रूम नहीं देखा हुआ, गिराज में मिठा देते, अच्छा, ये जो हैं, आपके बेबाक, वो जो हैं, वो जो आप जिनकी आप यहां बहर रोज जिकर करते हैं, इनका किसी ने ड्रॉइंग रॉइंग रॉइंग लेकिन वो फिक्रा आपके में मुकमली हुआ, वो जो में में देखा ख़ए पर ख़ए हुआ, मैंने लाज रॉइंग बात कर सकता हुआ, मैंने देखा भी है, कई बार चाहँ दरी साथ में कहा भी खाया है, ये जो कहने पर पच्छास अधार पर नकट भी दिये थे तो इतने करें घृतनी दोस्ती होनी चाहिए, वो ड्राइंग यहाँ पर यहाँ पर यह कर रहे हैं मैंना, शेवार वाथ शरीव से देसी मुर्गी घाई है जनाब अचाँ बात ये सवाल आप से करना चारीए कि पर चिद्वी निषार का इखिलाब पार्टी का यादत से पार्टी्क सर्छी नशार विश्टेर बाद करते है जो मेंन स्ट्रीम पीमलन की राय उससे मुक्तलिक होती है लेकिन सवाल ये है, एकर वो बार-बार रपीट करते हैं, तो इसके बार बैटते वही जाके हैं बैठते वही जाके हैं, शरीото, पहलूँ में बैट जाएंगे, मरियम के पास बैट जाएंगे यानि जो मेंस्ट्रीम जिस से डिसेगरी करते हैं पर उनके पास जाके क्यों बैटते हैं देखिए इस वक्त जो है ना मौजुदा सुरतिहाल आप पीमलन की ये कह सकते हैं कि अंदर जो सोच के मुख्तलिफ धारे तो आपको नजर आ रहे हैं लेकिन फिलहाल जो पीमलन है वो अंदरूनी खलफशार का शिकार नहीं होगी वो शिकार सिर्फ हो सकती है दो सूरतों में दो सूरते हैं जब वो शिकार ये मामले बिगड़ सकते हैं पहला ये है कि जो इसमत अकाउंटबिलिटी का केस चल रहा है अगर ये फैसला नवाज शिरीफ साब के खिलाफ आ जाता है तब वहाँ एक लीडिशिप क्राइसिस खड़ा होता है दूसरा ये है कि जब तक पीमलन फेडरल हकूमत को कंट्रोल करती है और खसूसां पंजाब हकूमत को कंट्रोल करती है कॉस्ट अफ डिफेक्शन यानि छोड़ के जाने की कीमत बहुत ज़्यादा है ठीक है इनकी खाइश है ये करीब है सबसे ज़्यादा शबाज श्रीफ के निसालली खान जो है वो चाहते हैं कि वुजिर आजम शबाज श्रीफ बने है उनकी नजरें मनसबदारी पंजाब पे है जब घलती से या सोच समझ के नवाज श्रीफ ने कह दिया है कि अगला वुजिर आजम का कैंड़ेट शबाज श्रीफ है तब तो चुप कर जा अगर उन्हें असादाना काम करने दिया गया जब शबाज श्रीफ साहब है असल टाकत तो वो है उनकी चले अवाम में अवाम में जिसके वीवर्स जो तिंग टैंक देख रहे हैं उनका क्या कहना है कि जो मुस्लिम लीग नून के अंदर फॉर्ट लाइन्स हैं जो मुस्लिम लीग नून के अंदर फॉर्ट लाइन्स गहरी हो सकती है ब्रेक के बाद जो वापस आएंगे तो बात करेंगे कि कहा जाता है सेवा बिना नहीं मेवा लेकिन पाकिस्तान ने तो अमरीका की सेवा और ताबिदारी के तमाम जतन करके देख लिए अमरीका राम नहीं हो रहा तो क्या करें ब्रेक के बाद अमरीका का खित्ते में खुस्सान पाकिस्तान के लिए क्या किरदार आने वाले दिनों में हो सकता है एक तफसीली बहस है जिस पर बात करेंगे लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले साबिक वजिर अखला चौदिर निसार के पीमल एन के लिए मुश्किल वक्त में किरदार की बात कर रहे हैं तो सल्मान साब आप से हम पूछना चाहूंगी क्यों वो एक अलग मौकफ रख रहे हैं इसी सूरते हाल में देखें हैं अलग वो तो इस पे तो हम डिसकेशन कर चुके हैं कि उनका एक अलग मौकफ है और उस पर परेशानी यकीनन पार्टी लिडर्शिप को है और इम्तिहान जो है शावाज श्रीफ साब का है लेकिन अभी ब्रेक पे चौदी साब की तरफ से वजाहत आई है चुक अच्छी चीज़ है लेकन कबजा तो पंजाब होस पे बरकराम है और जो ड्राइंग रूम वारी बात की थी पूरे रावल पिंडी इसलामबाद में अब तक के अंदर का जांक के देखा हुआ है वो एक ही गवाई मिली है फरून साब की अभी तक दूसरी गवाई है यह अब खत्म हो चाता है आपके फीडबेक कर रहेंगा इंतिजार अगले प्रोग्राम तक के लिए नाने के मान के लिए गः नाने के लिएेट शार अगले वाईबेक कर दिने फारे नाने के लिए ठाज रहेंगा के यह मुझः और अवाई खुदा कर रहेंगा के लिए ना लुझा है हुआ है रहें दो